हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका studyiq के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है चंदन शर्मा और साहस की सीरीज में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। SAHAS basically stands for sitting at home and study. <laughs> ये मेरे ख्याल से आप लोगों को अब तक पता लग चुका होगा। काफ़ी देर से हम जुड़े हुए हैं और काफ़ी सारे टॉपिक्स हमने कवर किए हैं और मेरे मुझे बेसिकली पूरी उम्मीद है कि आप इस सीरीज़ को पसंद भी कर रहे हैं, आप इससे गेन भी कर रहे हैं और आपके अपकमिंग UPSC एग्जाम में ये फ़ायदा भी कर रही है। तो आज कहानी को आगे बढ़ाएंगे। रिवोल्ट ऑफ 1857 के अलग-अलग पहलुओं को हमने डिस्कस कर लिया था, उसके कॉन्सिक्वेंसेस को देख लिया था और हमने ये भी देखा कि किस तरीके से रिवोल्ट ऑफ 1857 के बाद ब्रिटिश रूल का कैरेक्टर इंडिया में चेंज हो गया। अब ईस्ट इंडिया कंपनी बिल्कुल उसका एक तरीके से वो ख़त्म हो चुकी है, वो राज नहीं करेगी भारत पर। भारत अब डायरेक्टली क्राउन के द्वारा राज किया जा रहा है। इंग्लैंड में बैठा राजा रानी जो मोनार्क हैं वो बेसिकली भारत के ऊपर राज करेंगे। तो यहाँ पर अब सिचुएशन बदलने जा रही है। क्या होगा अब कि भले ही ईस्ट इंडिया कंपनी अब रूल नहीं कर रही, लेकिन अंग्रेज़ों का शासन फिर भी है और एक फॉरेन एंटिटी अभी भी काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉयटेटिव नेचर के साथ भारत के ऊपर रूल कर रही है। ये कॉलोनियल कैरेक्टर जो है गवर्नेंस का, ये भारतीयों के हित में नहीं था। कॉन्सिक्वेंटली कुछ ऐसी सर्कमस्टांसेस पैदा होती हैं जिसके वजह से इंडिया में नेशनल कॉन्शियसनेस ये जागनी शुरू हो जाती है, एक पॉलिटिकल अवेकनिंग होनी शुरू हो जाती है कि हम भारतीय हैं, इस बात का एहसास, हम सब ये गुजराती, मराठी, मद्रासी होने के साथ साथ हम सब एक ही प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं और वो प्रॉब्लम इस फॉरेन रूल की वजह से, कॉलोनियल रूल की वजह से। इसी के चलते अलग-अलग लीडर्स ये यूनाइट होते हैं और शुरू कर देते हैं शुरू कर देते हैं अपनी basically agitations against the colonial rule. और यहाँ से हमारे फ्रीडम स्ट्रगल का एक मास फेज धीरे-धीरे स्टार्ट होगा। इनिशियली हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में सिर्फ एलीट मेंबर्स ही थे, बट ग्रेजुअली मास फेज भी इसी के अंदर आएगा, राइट। सो इसी कहानी को आज हम डिस्कस करेंगे and we will basically analyse कि किस तरीके से पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस इसका राइज होता है और किस तरीके से कुछ political parties before the Congress उसकी इमरजेंस होती है और फिर कांग्रेस के बर्थ के ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। कमेंट्स में मुझे एक बार ये बता दीजिए कि ऑडियो और वीडियो एकदम क्लियर है। Let me show some content. Content ये क्लियर दिख रहा है, I suppose आज रिलेटिवली ज़्यादा क्लियर दिखना चाहिए, राइट। तो जो कॉलोनियल पॉलिसीज थी, ठीक है, अब यहाँ पर हमने डिस्कस करना है कि पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस कैसे ग्रो करती है। I hope आपको पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस का मतलब पता होगा। ये बेसिकली इस बात का एहसास, आभास है कि हमें स्वतंत्रता चाहिए, हमें स्वराज चाहिए, इस बात की एक तरीके से awakening, that we have to liberate ourselves, that is what is meant by political consciousness. अब पीछे इसके पीछे के जो फैक्टर्स हैं कि किस प्रकार से पॉलिटिकल Consciousness इंडिया में डेवलप करती है, इसको अगर हम ब्रॉडली क्लासिफाई करें इन फैक्टर्स को तो वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो सकते हैं। पहली चीज, ये पॉलिटिकल Consciousness अंग्रेजों की पॉलिसीज की वजह से आई। क्या अंग्रेजों ने हालांकि ये पॉलिसीज अपनी भारत पर अपनी ग्रिप को और पकड़ को और मजबूत करने के लिए इंट्रोड्यूस की थी, लेकिन इसका नतीजा ये निकला कि इन पॉलिसीज की वजह से हम भी ज़्यादा जागरूक हो गए, ज़्यादा जागरूक हो गए तो अपने अधिकार के लिए लड़ना भी हमने मुनासिब समझा। और दूसरी चीज़ है कि कुछ कॉलोनियल पॉलिसीज ऐसी थी जो कि बेस्ड थी भेदभाव के ऊपर, प्रेजुडिस के ऊपर, डिस्क्रिमिनेशन के ऊपर, और हमारा ये रिएक्शन था इन पॉलिसीज के अगेंस्ट जिससे कि हमने ये मुनासिब समझा that we have to unite, we have to organise a political struggle against the British, right. तो ब्रॉडली हम इसको इस प्रकार से क्लासिफाई कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें फर्दर एनालिसिस अगर हम करें, फर्दर अगर हम एनालिसिस करते हैं तो कॉलोनियल पॉलिसीज की ही वजह से कुछ सूटेबल कंडीशंस ये एग्जिस्ट होनी स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। किस प्रकार से हमारा ये political awakening was was a outcome of colonial policies, इसमें अगर हम देखें तो इन कॉलोनियल पॉलिसीज की वजह से कुछ कंडीशंस ऐसी पैदा हो गई जिससे कि हम यूनाइट होना स्टार्ट हो जाते हैं। सबसे पहले यूनिफिकेशन ऑफ द कंट्री, हमने रिवोल्ट ऑफ 1857 में भी देखा और हमने डिसइंटीग्रेशन ऑफ मुगल एम्पायर के समय पर भी देखा था कि किस प्रकार से Bharat at the advent of Europeans, at the time जब ब्रिटिश भारत में प्रवेश करते हैं, अलग अलग यूरोपियन पावर्स इंडिया में आती हैं, तो भारत में क्या होता है, spectre of fragmented polity. I hope आपको ये याद होगा। India was beset with the spectre of fragmented polity. Consequently वो यूनिटी कहीं ना कहीं लैक करती है। हर कोई अपने रीजनल पावर या रीजनलिज्म के साथ एसोसिएट करता है, एक नेशन का आइडिया अभी तक दिमाग में नहीं है। लेकिन जब अंग्रेज आते हैं, अंग्रेज अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए इंडिया को पॉलिटिकली यूनाइट करते हैं कि एक गवर्नर जनरल है, उसके अंडर ये पूरी टेरिटरी हमारी चलेगी, यूनिफॉर्म लॉज आने स्टार्ट हो जाते हैं, सीआरपीसी, आईपीसी, ये सारी चीज़ें डेवलप होनी स्टार्ट हो जाती हैं, जुडिशियल सिस्टम डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है। तो होता ये है कि बेसिकली अब भारत के एक कोने में बैठा व्यक्ति उसकी समस्याएं और भारत के दूसरे कोने में बैठा व्यक्ति उसकी समस्याएं, इनमें कन्वर्जेंस आनी स्टार्ट हो जाती है। पंजाब में कोई इंसान है, लेट्स से कोई किसान है, और जो मद्रास का किसान है उनकी समस्याएं सेम होनी स्टार्ट हो गई कि एक्सटॉर्शन की जा रही है रेवेन्यू की उनसे, राइट। कोई मिडिल क्लास व्यक्ति है या कोई जमींदार या किसी गांव का हेडमैन है, विलेज हेडमैन है, उसकी समस्या सिमिलर देखने को मिल रही है। कोई आर्टिसन है बंगाल से लेट से और गुजरात से कोई आर्टिसन है, उनकी भी समस्या सिमिलर देखने को मिल रही है, राइट। तो ये चीज इस बात का आभास दिलाती है that yes we are having a common enemy, और उस कॉमन एनिमी को ही देश से बाहर निकालने के लिए यूनाइट करने की जरूरत है, ठीक है। तो अंग्रेजों के आने से बहुत बड़ा टेरिटरी इन्होंने एक्वायर कर लिया था उसको कंसोलिडेट करने के लिए, अपनी पकड़ मजबूत बनाने के लिए उन्होंने पॉलिसीज लाए और उन पॉलिसीज की ही वजह से बेसिकली हम में भी एक यूनिफाइड पॉलिटिकल आइडेंटिटी की एस्पिरेशंस आनी स्टार्ट हो गई। इसी के साथ साथ जो वेस्टर्न थॉट आया, ठीक है, अलॉन्ग विद दिस जो वेस्टर्न थॉट भी आया था, इस वेस्टर्न थॉट का भी नतीजा था, वेट अ सेकेंड, इस वेस्टर्न थॉट की वजह से भी राइट हुआ ये कि हमारे बहुत से फ्रीडम फाइटर्स एंड हमारे जो लीडर्स थे उनको कई सारे आइडियाज़ के बारे में पता लगना स्टार्ट हो गया। जैसे कि अगर हम बात करें दैट वन सेकेंड, चलो नेवर माइंड, मैं आपको वैसे बता देता हूँ। देखो, liberty, equality, democracy, freedom, rights etcetera, ये सारे वेस्टर्न फिलोसफीज और वेस्टर्न फिलोसोफर्स के आइडियाज़ थे, राइट। जब अंग्रेज इंडिया में आए तो उनका ऑब्जेक्टिव क्या था? वो तो चाहते थे कि हम एक ऐसी क्लास बनाएं that is brown in colour but English in taste and preferences. This was the objective of British. लेकिन हुआ ये कि हमने इसी वेस्टर्न थॉट और एजुकेशन को अपनी एडवांटेज में कन्वर्ट कर दिया। जब हमें ये एजुकेशन मिली तो हमें रियलाइज हुआ दैट अगर अंग्रेज ये सब फॉलो कर रहे हैं और अपने देश में ये सब प्रीच और प्रैक्टिस कर रहे हैं, वो इंडिया में ये चीज़ें क्यों अप्लाई नहीं कर रहे, भारत में इस चीज़ का अभाव क्यों है? कॉन्सिक्वेंटली यही वो लीडर्स हैं जो वेस्टर्न एजुकेटेड हैं, जिन्होंने बाकी मासेस में भी सिमिलर आइडियाज़ को प्रोपेगेट किया और उसी की वजह से हमारे फ्रीडम स्ट्रगल को एक मोमेंटम भी मिला। इसी के साथ साथ प्रेस और लिटरेचर भी डेवलप होती है, राइट। प्रेस और लिटरेचर के डेवलप होने से जो हमारे नेशनलिस्ट लीडर्स हैं वो अपने विचारों को लोगों तक पहुंचा सकते हैं। इसमें बहुत प्रोमिनेंट एग्जाम्पल जो इकोनॉमिक क्रिटिक है by our nationalist leaders, right, जो इकोनॉमिक क्रिटिक है हमारे नेशनलिस्ट लीडर्स का, जैसे कि दादा भाई नौरोजी ने ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी दी थी, राइट। ये प्रेस डेवलप्ड थी, राइट, ये प्रेस क्योंकि उसकी डेवलपमेंट हो रखी थी उसी वजह से ये लोगों तक पहुंच सकी और लोगों में एक नेशनलिज्म का भाव जागना स्टार्ट हो गया, राइट। इसी के साथ अंग्रेजों ने भारत की सोसाइटी को, सभ्यता को थोड़ा बेहतर तरीके से समझना था, जिसके चलते उन्होंने कई सारी डिस्कवरीज करनी शुरू कर दी। ये अंग्रेजी थे जब वो इंडिया को स्टडी करने आए, जब उनको पता लगा कि जब हमने, ठीक है, वो एक कहानी चलती है ना, एक आपने शायद मोगली देखा होगा, वहां पे चलते हैं जंगल जंगल बात चली है, पता चला है चड्डी पहन के फूल खिला है, फूल खिला है। तो अंग्रेजों ने जब चड्डी पहनना भी नहीं सीखा था, राइट, उस समय इंडिया में, भारत में एक फुल फ्लेजेड सिविलाइजेशन डेवलप हो रही थी, ठीक है। तो ये बहुत सारे फैक्टर्स थे जिनके इंटरप्ले से बेसिकली क्या हुआ कि भारत में नेशनलिज्म डेवलप होना स्टार्ट हो गया, राइट। अब इसकी थोड़ी सी एग्जांपल आपको देना चाहूंगा कि जैसे अंग्रेजों ने ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन में काफ़ी सारी डेवलपमेंट्स की और इसमें ऑब्जेक्टिव क्या था कि अगर हमें ज़रूरत पड़े, इन्होंने ना ट्रांसपोर्ट पे बहुत ज़्यादा काम किया। ये जो रेलवे नेटवर्क बनाया हुआ था ना, इसके दो तीन मुख्य ऑब्जेक्टिव्स थे। पहला ऑब्जेक्टिव ये था, चलो मुझे अब कमेंट सेक्शन में बताओ, काफ़ी लोग इस सेशन को देख रहे हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में भी बताओ that what was the objective, कि किस प्रकार से या क्या ऐसे कारण थे कि अंग्रेज ट्रांसपोर्ट को बहुत ज़्यादा फैला रहे थे। देखो पहला कारण तो क्योंकि ये सारे ट्रेडर्स थे तो इकोनॉमिक रीजन नंबर वन आ जाते हैं कि फैक्ट्री मेड प्रोडक्ट्स को ये इंडिया के दूर दराज के इलाकों तक पहुंचाना चाहते थे और रेलवे नेटवर्क उसमें एक बहुत क्रूशल रोल प्ले कर सकता था। फिर जो रॉ मटेरियल एक जगह से दूसरी जगह, बेसिकली बंदरगाह तक जो रॉ मटेरियल पहुंचाना है, उसमें भी इसका काफ़ी अच्छा रोल था। इसके अलावा इंडिया पर स्ट्रॉन्ग ग्रिप रखने के लिए कभी-कभी रिवोल्ट्स को कर्ब करने के लिए मेजर सेंटर्स में अपने ट्रूप्स की मोबिलाइजेशन के लिए भी रेलवे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता था। सिमिलर चीज टेलीग्राफ के साथ भी कनेक्टेड है, ठीक है। और हमने रिवोल्ट ऑफ 1857 के सप्रेशन के रीजंस में भी ये देखा कि टेलीग्राफ एक एडवांस टेक्नोलॉजी थी उस समय के हिसाब से और उसने मदद की अंग्रेजों की अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को क्रश करने में, क्वैश करने में, ठीक है। अब इसका जो असर लोगों के बीच हुआ वो कुछ ऐसा हुआ कि लोग भी ये सारी चीज़ों का अब उपयोग करना शुरू हो गए। अंग्रेजों ने कहा कि रॉ मटेरियल के साथ साथ अगर कुछ Indians who can afford to pay, अगर वो ट्रैवल करना चाहते हैं तो वो भी ये यूज़ कर सकते हैं, बदले में हमें कुछ पेमेंट कर दें, ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि अब आम जनता ने भी ट्रेन्स में ट्रैवल करना स्टार्ट कर दिया। लेकिन अंग्रेज भेदभाव इसमें भी करते थे। वो क्या कहते थे कि Indians they don't deserve to travel along with the white people. तो इंडियंस का कंपार्टमेंट यूजुअली अलग रखा जाता था कि गोरों का अलग, भारतीयों का अलग, ठीक है। अब भारतीयों के लिए जो कंपार्टमेंट बना है उसमें एक पंजाबी आ गए हैं, एक मद्रासी आ गए हैं, राइट। पहले के समय पर जब वेस्टर्न एजुकेशन नहीं थी, इंग्लिश लैंग्वेज भी नहीं थी, तो आपस में कम्युनिकेट करने में शायद दोनों को संकोच होता या ना कर पाते। लेकिन अब अंग्रेज़ों के ही उस बनाई रेलगाड़ी में, अंग्रेज़ों के से ही सीखी अंग्रेजी भाषा से, they are now interacting and communicating. And वहां पर पंजाबी कहते हैं that how brutally they are treating us, they are showing prejudice against us. And Madrasi कहते हैं एग्जैक्टली ऐसा ही है भाई, बहुत बुरा हाल कर रखा है इन्होंने। और जैसे कि फिर आपने देखा होगा कि दो अंकल लोग जब मिलते हैं तो कैसे पॉलिटिकल डिस्कशंस करने शुरू कर देते हैं और कई बार उनकी बड़ी गहरी दोस्ती भी बन जाती है, नंबर एक्सचेंज कर लेते हैं कि हाँ जी कभी आइएगा पंजाब साइड तो रोटी साडे वाली खा के जाओ, यानी कि खाना हमारे साथ ही खा के जाना आप। सेम चीज़ मद्रासी भी कहेंगे कि आपको भी हम कुछ चावल वाली सब्जी कुछ खिला के जाएंगे, राइट। तो ऐसे एक कनेक्शन बन रही है, राइट। तो इससे क्या हुआ कि देश के अलग-अलग कोनों में बसे आम लोगों के जो मुद्दे थे वो आपस में जुड़ना स्टार्ट हो गए। जब लोगों के मुद्दे जुड़ना स्टार्ट हो जाते हैं तो उनकी सोच भी कनेक्ट होनी शुरू हो जाती है, और जब सोच कनेक्ट होनी स्टार्ट हो जाती है फिर अपने मुद्दों के रेजोल्यूशन में वो भी यूनाइट होना स्टार्ट हो जाते हैं। सो ये पूरा का पूरा प्रोसेस अंग्रेजों ने हालांकि सोचा नहीं था लेकिन फिर भी ये चीज़ एक तरीके से हमें देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो ये अगर आप अपने आंसर के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ समझना चाहते हैं तो वहां पर ये लाइन आपके काम आ सकती है कि जो economic and socio political fate of the people living under British rule, it got connected, right, and that is what made a difference. इसी वजह से बेसिकली अब लोग यूनाइट होंगे और पॉलिटिकल अवेकनिंग Consciousness आ रही है, ठीक है। पीडीएफ्स के लिए दोस्तों CSLIVE ग्रुप को ज्वाइन कर लेना ऑन टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पे do connect with me here. काफी अच्छा लगता है जब आप लोगों के मैसेजेस आते हैं and I am able to reply a number of messages और गाइडेंस दे देता हूँ। एंड इसी के साथ टेलीग्राम पर आप मुझे यहाँ पर मैसेज भेज सकते हैं at the rate H E double L double O C H A N D A N, ठीक है, विदाउट स्पेस है। यहाँ पर ये मेरा पर्सनल हैंडल है, you can send me message here as well, ठीक है। और देखो हिस्ट्री की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं एंड यहाँ पर ना एक चीज़ बताता हूँ, एक कॉन्सेप्ट बताता हूँ बड़ा इंटरेस्टिंग। किसी ने लेटेंट एंड मैनिफेस्ट फंक्शन के बारे में सुना है? Sociology ऑप्शनल के स्टूडेंट्स इसको समझ सकते हैं। देखो लेटेंट एंड मैनिफेस्ट क्या होता है? मैनिफेस्ट का मतलब होता है कि जैसे यहाँ पर अंग्रेजों ने जो भी रिफॉर्म्स किए थे तो उन्होंने कुछ इंटेंशंस सोची थी कि हाँ ये चीज़ तो होनी ही चाहिए, ठीक है, कि जैसे इंडिया के ऊपर हमारी ग्रिप स्ट्रांग होनी चाहिए, रॉ मटेरियल एक जगह से दूसरी जगह पहुंचना चाहिए, इकोनॉमिक गेन्स हमें ज़्यादा होनी चाहिए। ये है मैनिफेस्ट इंटेंशन या manifest functions of British development of transport and communication. लेकिन इसके साथ साथ जो इन्होंने नहीं सोचा था वो भी हो जाता है, ठीक है। तो जो अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं जिसमें कि भारतीय अवेयर हो गए, यूनाइट हो गए, वेस्टर्न एजुकेशन इनमें आ गई और अल्टीमेटली इन्हीं सारी चीज़ों की वजह से अंग्रेज़ों को जाना पड़ा, ठीक है। काफ़ी लंबा स्ट्रगल था बट येस अल्टीमेटली अंग्रेज़ों को छोड़ के जाना पड़ा, राइट। तो इसको कहते हैं लेटेंट फंक्शन, के जो नज़र नहीं आता, हमने सोचा नहीं होता पर फिर भी हो जाता है। ये Sociology के कॉन्सेप्ट्स हैं दोस्तों, और अगर Sociology के कॉन्सेप्ट्स पर आप ऐसी ही स्ट्रॉन्ग ग्रिप बनाकर रखना चाहते हैं, इस पर पकड़ मजबूत करना चाहते हैं, studyiq का Sociology कोर्स आपकी काफ़ी मदद कर सकता है, ठीक है। ये 12 दिसंबर यानी कि आज इसमें एडमिशन लेने की आखिरी तिथि है। एक बजे की क्लासेस रहती हैं, वन टू फोर के बीच में आपको पढ़ाया जाता है sociology by Diwakar sir, one of the best faculty in the country. Trust me guys, उनके कॉन्सेप्ट्स के ऊपर इतनी मजबूत पकड़ है दैट uh, इस कोर्स के एनरोल करके आप बेसिकली बहुत कुछ गेन करेंगे, ठीक है। जल्दी कंप्लीट हो जाएगा सिलेबस, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी and you will be in a very safe zone in terms of those 500 marks जिसके दम पर आप मेंस क्लियर करेंगे। और हिस्ट्री हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर, हिस्ट्री भी बहुत अच्छा ऑप्शन की एक प्रेफरेंस बनता है। इसके न्यू बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। 15 दिसंबर से हिस्ट्री के न्यू बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। जो भी हिस्ट्री ऑप्शन लेना चाहते हैं, I think this is the right time. बहुत से लोग क्या है कि अभी जनरल स्टडीज के लिए उन्होंने तैयारी स्टार्ट नहीं की, तो मैं उनको सजेस्ट करूंगा कि दोस्तों यार देखो ऐसा है कि ऑप्शनल से आप शुरू कर सकते हो। ऑप्शनल काफ़ी हद तक स्टैटिक रहता है in comparison to general studies, जो कि बहुत ही डायनामिक और एवर इंक्रीजिंग कंपोनेंट है due to current affairs. Optional relatively static रहता है, सिर्फ मेंस में आता है और मेंस में भी कई बार क्वेश्चंस रिपीट होते हैं या फिर उनकी थोड़ी सी वर्डिंग चेंज होती है। तो अगर आप ये 500 नंबर अपने मेंस के स्ट्रॉन्ग और सॉलिडिफाई कर लेंगे, देखो इसके मल्टीपल फायदे होते हैं।
हिस्ट्री जैसे ऑप्शनल में एक तो देखो आपका प्री और मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से वहां पर भी आप काफ़ी कुछ सीख लेते हैं क्योंकि इसकी कन्वर्जेंस है। दूसरी चीज़, यहाँ पर आप जो आंसर राइटिंग की अप्रोच सीखते हैं, ऐसा नहीं कि वो सिर्फ ऑप्शनल में आती है, आपको वो अपने जनरल स्टडीज में भी आएगी, राइट। तो 500 नंबर की जो आप बेसिकली यहाँ पर तैयारी करेंगे अभी से, उसमें ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं होंगे, सॉलिड हो जाएगा वो पूरा का पूरा कंटेंट एंड वो चीज़ आपको जीएस में भी कहीं ना कहीं काम आएगी। तो अभी अगले तीन चार महीने आप ऑप्शनल को डेडिकेटेडली फोकस करना चाहते हैं तो you can enrol in these batches and CSLIVE code use करने से आपको इस पर हाईएस्ट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया कि इंटेंशंस इनकी कुछ थी, हुआ कुछ और, राइट। एंड uh, इसमें प्रेस की डेवलपमेंट से basically the leaders they were able to reach the masses, ठीक है। जो भी आइडियाज थे, चाहे वो ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी में हो या और कई सारे poverty and un British rule in India, इस तरह के जो भी लिटरेरी uh, uh, एक तरीके से बुक्स थी, वो लोगों तक वो आइडियाज पहुंचने स्टार्ट हो गए, ठीक है। ये आइडियाज किसके बारे में थे? सिविल राइट्स, डेमोक्रेसी, ये जो हमारी मिडिल क्लास ने वेस्टर्न एजुकेशन की बदौलत ये सारी चीज़ें सीखी। रीडिस्कवरी से हमें पता लग गया दैट, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इंडो आर्यंस ये सेम एथनिक ग्रुप को बिलोंग करते हैं जहां से यूरोप के कई और नेशंस के लोग इवॉल्व हुए हैं, ठीक है। हम लोग इंडो आर्यन ग्रुप्स को बिलोंग करते हैं, तो यूरोप में भी जो रेस है वो भी इसी जगह से इवॉल्व हुई है। तो बेसिकली इसका सिग्निफिकेंस ये था कि जो ये अंग्रेज, ये गोरे एक मिथ प्रोड्यूस करते थे कि वाइट मैन हम सुपीरियर हैं, हमारी गोरी चमड़ी हम सुपीरियर हैं, राइट। वैसे तो यार ये भी गोरों को भी क्रिटिसाइज करना थोड़ा रेसिस्ट साउंड करता है, it goes either way, but फिर भी ये इनकी बात कर रहे हैं कि ये सुपीरियर समझते थे खुद को। तो जब पता लगा कि एंसेस्ट्री तो सेम ही थी, तो फिर काहे की सुपीरियॉरिटी, राइट। इसी के साथ साथ जो भी डिस्कवरीज हुई इंडिया के ग्लोरियस पास्ट की, उससे ये जो कॉलोनियल मिथ है रेशियल सुपीरियॉरिटी की, वो हमेशा ब्रेक होती गई, ठीक है। और किसी भी दुश्मन से जब आपने लड़ना होता है ना, सबसे पहले उस दुश्मन की ताकत को अपने दिमाग से हटाना होता है, राइट। अंग्रेज ये बहुत क्लेवर थे। आप लोग खुद मुझे बताइएगा, कभी किसी कॉलोनियल के, ठीक है, कभी किसी कॉलोनियल पावर के आपने अगर कॉलोनियल इमेजेस देखी हो, ठीक है, ये जो लॉर्ड वगैरह होते थे, डलहौजी हो गया, कोई जनरल हो गया, रॉबर्ट क्लाइव हो गया, ये कैसे ड्रेसेस पहनते थे, पूरी ऐसे रस्सी लगी पड़ी है यहाँ पर, चौड़े चौड़े वो कंधों के ऊपर सितारे से, राइट, एंड गम शूज पहन के रखने इतने बड़े बड़े, घोड़ों पर दगड़ दगड़ करते आएंगे, राइट। ये क्या करता था, ये एक्चुअली हमारे नेटिव्स, यानी कि हम भारतीय जो उस समय पर भारत में रहते थे, उनके दिमाग में एक छवि प्रोड्यूस करने की कोशिश करता था दैट वी आर सुपीरियर, बच के रहना, हट जाओ नहीं तो कुचले जाओगे, राइट। तो ये जो रीडिस्कवरी हुई थी इंडिया की पास की, वहां पे पता लगा था that we are much more superior, right. अगर सुपीरियर नहीं भी हैं, वैसे तो हैं, बट let's say अंग्रेजों की थोड़ी सी मान्यता कि चल नहीं है, लेकिन कम भी नहीं है फिर, ठीक है। तो इस चीज़ ने भी लोगों के मन में ना डर इसको भगा दिया। अब यार फर्स्ट ऑफ ऑल ये रणबीर कपूर फ्रॉम एनिमल नहीं है, बहुत से लोगों को लग रहा होगा रणबीर कपूर एनिमल मूवी का, but no, he is Lord Lytton. अब ऐसा होता है कि कहा जाता है कि यार कभी किसी को ना एक्सप्लॉइट इतना भी ना कर दो कि उनके दिमाग से ना डर ही खत्म हो जाए और वो बगावत करते हैं। 1857 में भी ऐसा ही हुआ था कि एक्सप्लॉयटेशन और अंग्रेजों ने ना लाइन क्रॉस कर ली थी, राइट, एंड कॉन्सिक्वेंटली लोगों का गुस्सा बाहर निकल गया था। अब इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में कुछ रिएक्शनरी गवर्नर जनरल्स भी अपॉइंट हुए थे, लॉर्ड लिटन उनमें से एक थे। लॉर्ड लिटन का पूरा नाम Edward Robert Lytton Bulwer Lytton, यानी कि फर्स्ट अर्ल ऑफ लिटन, ठीक है, ये अलग अलग नाम है, पेपर में ये इतना आने नहीं वाला, ठीक है। 1876 से 1880 के बीच ये महाशय चार साल के लिए गवर्नर जनरल रहे थे, लेकिन इन चार सालों में इन्होंने जो दंगल किया, ठीक है, उसने भी इंडियंस को डिसएंचैंट किया फ्रॉम द ब्रिटिश रूल। 1857 के बाद अंग्रेजों ने ज़्यादातर यही कहा था कि भैया हम अच्छे बच्चे बन के रहेंगे, ठीक है, हम ज़्यादा शान पट्टी नहीं दिखाएंगे। बट रियलिटी ये थी कि ऐसे गवर्नर जनरल जब आते थे तो कॉलोनियल कैरेक्टर की रियलिटी फिर से एक्सपोज हो जाती थी। फॉर एग्जाम्पल इन्होंने क्या किया, 1876 में भारत में बहुत ही भयंकर फैमिन आया, यानी कि भुखमरी आई। मद्रास, मैसूर, बॉम्बे, पंजाब, सेंट्रल इंडिया, हैदराबाद, ऐसे कई रीजन्स इंपैक्ट हुए और बहुत से लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी, भूख की वजह से उनको मृत्यु मिली। ऐसे में अगर वेलफेयर स्टेट होती तो क्या किया जाता? रॉ मटेरियल को इंडस्ट्रीज तक पहुंचाने की बजाय कोशिश की जाती कि फूड सप्लाईज ऐसे रीजन्स में मुहैया करवाए जाएं, राइट, फूड सप्लाईज प्रोवाइड करवाए जाएं। लेकिन इन महाशय ने उल्टा क्या किया, 1877 में एक रॉयल दरबार लगा दिया। 1877 में एक रॉयल दरबार लगा अंडर लॉर्ड लिटन। रॉयल दरबार क्या होता है कि जब भी कोई प्रोक्लेमेशन होती है ना क्राउन से रिलेटेड, किसी किंग की कोरोनेशन, किसी क्वीन की, एम्प्रेस ऑफ इंडिया की बेसिकली प्रोक्लेमेशन, दैट इज उसके लिए एक ग्रैंड सेरेमनी रखवाई जाती है जिसमें सरकार बहुत लैविश खर्चा करती है, पूरा पॉम्प एंड शो होता है, ढोल नगाड़े बजते हैं। एक तरफ लोग मर रहे हैं भूख से, दूसरी तरफ ये अय्याशी चल रही है, राइट। तो लोगों को और हमारे लीडर्स को यहाँ पर नजर आया कि कितना एक्सप्लॉयटेटिव और कितना डार्क कैरेक्टर है, ठीक है। क्या मुझे कोई कमेंट सेक्शन में बता सकता है कि इस रॉयल दरबार की सिग्निफिकेंस क्या है? इस रॉयल दरबार की क्या सिग्निफिकेंस है? कौन सी क्वीन को एम्प्रेस ऑफ इंडिया घोषित किया गया था? यहाँ पर क्वीन विक्टोरिया को एम्प्रेस ऑफ इंडिया घोषित कर दिया गया था इन 1877, ठीक है। अब इससे भी पहले, राइट, फेमिन ऑफ 1876 के बाद और रॉयल दरबार से पहले बीच में इन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज की एज को कम कर दिया, 21 इयर्स की जगह 19 इयर्स कर दिया। जस्ट इमेजिन अगर आज की डेट में भी यही हो जाए तो क्या होगा, बहुत भयंकर सिचुएशन हो सकती है दरअसल। अच्छा, कोई मुझे कमेंट्स में बता सकता है who is the first Indian to pass the examination of Indian civil services?
ये मुझे कमेंट्स में बताइएगा, ठीक है। You have to write the answer in the comment section. चलिए, अब यार ऐसा है कि आईसीएस को ना बहुत टफ रखा गया था और इसमें बेसिकली आईसीएस में इंडियंस को अडॉप्ट करने के पीछे लॉजिक ये था that there should be certain Indians as well in the administration जो कि एक ब्रिज की तरह काम कर सकें between the rulers that is British and the common masses that is Indians, ठीक है। तो ये ब्रिज की तरह काम करेंगे। तो थोड़े से इन्होंने आ, मतलब आईसीएस को रखेंगे, राइट, लेकिन ऐसा नहीं कि बहुत ईजिली कोई भी इंडियन इस एग्जाम को क्लियर कर दे, ठीक है। It's Satyendra Nath Tagore, Madhuri, not Devendra Nath Tagore, Satyendra Nath Tagore हैं, ठीक है। Very good Vishwajeet and Rajiv, आप सही कह रहे हैं। अब एग्जाम में इंडियंस को डेटर करने के लिए इन्होंने इनकी एज कम कर दी ना, उन्नीस से इक्कीस साल, लेकिन उसके बावजूद भी इंडियंस ये एग्जाम क्लियर करते जा रहे थे, ठीक है। पेपर को डिफिकल्ट रखा फिर भी हम क्लियर कर रहे हैं, तो कहा कि एज और कम कर दो ताकि इनके लिए लगभग मुश्किल हो जाए। तब भी नहीं हुआ तो इन्होंने कहा कि एक एग्जाम, ये एग्जाम जो है इंडिया में ना रख के हम इंग्लैंड में ही रखेंगे, ठीक है। तो ये सारी सिचुएशन की वजह से काफ़ी डिसएंचैंटमेंट इनको लेकर आई, राइट। इसी के साथ इन्होंने वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट ऑफ 1878 भी पास किया। वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट में क्या था दैट uh, आप जानते हैं कि लिटरेचर डेवलप हो गया था, तो लोकल भाषा में बन रहे कई सारे पत्र जो थे अंग्रेज़ों के खिलाफ एक भड़काऊ आर्टिकल्स पब्लिश करते थे, जिसकी वजह से अंग्रेज़ों को लगा कि ये फिर से 1857 जैसी सिचुएशन ना आ जाए, तो क्या होगा कि इस एक्ट के अंदर जो भी लोकल भाषा में आर्टिकल या न्यूज़पेपर पब्लिश हो रहा है तो वहाँ पर एडिटर अपना नाम, अपना एड्रेस, वो सारी चीज़ें वहाँ पर मेंशन करेगा और उसकी एक ट्रांसलेटेड इंग्लिश कॉपी जो है वो भी गवर्नर जनरल या उनके द्वारा जो भी अपॉइंटेड अथॉरिटी है उसको प्रोवाइड की जाएगी, राइट। इसी के साथ आर्म्स एक्ट ऑफ 1878 भी इन्होंने प्रस्तुत किया, जिसमें कि भारतीयों को असला, बारूद, गोली ये सब रखने की अनुमति नहीं थी, ठीक है। ये डिस्क्रिमिनेटरी था, अगर आर्म्स एक्ट रखना ही है, सिक्योरिटी की इतनी फिक्र है ही, तो फिर यूरोपियंस और इंडियंस के लिए ये बराबरी से लागू होना चाहिए। यहाँ पर सिर्फ इंडियंस को अलाउ नहीं किया जा रहा था, जबकि जो गोरे थे वो रख सकते थे, राइट। इसी के साथ साथ कुछ और डेवलपमेंट्स भी थी जो यूरोप में चल रही थी, ठीक है। कुछ और डेवलपमेंट्स यूरोप में हुई, राइट, एंड इंडिया में भी उनका असर देखने को मिला। फॉर एग्जाम्पल जो नेशनलिस्ट वेव आई थी यूरोप में, यूरोप में हम वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ते हैं कि इस समय के इर्द गिर्द जर्मनी, इटली, इनकी यूनिफिकेशन भी हो रही थी और एक नेशनलिज्म की वेव भी चल रही थी और उसका असर भी भारत में देखने को मिलता है। For example Surendranath Banerjee and even Bal Gangadhar Tilak अपनी कई स्पीच में मैजिनी की एग्जाम्पल काफ़ी ज़्यादा देते थे, ठीक है। इटालियन यूनिफिकेशन एंड इटली में इनका एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहा था, राइट। सीक्रेट सोसाइटीज़ की तरह भी इन्होंने ऑपरेट करके रखा है और आज़ादी के लिए इन्होंने अपने देश की आज़ादी के लिए काफ़ी लड़ाई लड़ी। तो मैजनी और गैरीबल्डी की स्पीच ये काफ़ी ज़्यादा इसका हमें रेफरेंस सुनने को मिलता है। अलॉन्ग विद दिस एक इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी हुई इन 1843, ठीक है, ये लॉर्ड लिटन के एक्शन से काफी पहले की बात है। इल्बर्ट बिल भी कंट्रोवर्सी ये आई थी। इल्बर्ट बिल में क्या हुआ था कि दरअसल इल्बर्ट वाइसरॉय के लॉ मेंबर थे, ठीक है, he was member of viceroy's council and he was a law member. तो इन्होंने एक रिफॉर्म इंट्रोड्यूस किया जहां पर क्या था कि इस बिल से पहले अगर किसी इंडियन के ऊपर क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन हो रही है या मुकदमा चल रहा है तो यूरोपियन जज उसको उसका उस मुकदमे को प्रिजाइड कर सकता है, लेकिन इंडियन जज जो है वो किसी यूरोपियन क्रिमिनल के केस के ऊपर प्रिजाइड नहीं कर सकता। बर्डन काफ़ी ज़्यादा था कोर्ट्स के ऊपर, तो सर इल्बर्ट ने यह मुनासिब समझा कि दोनों में इक्वालिटी कर देते हैं कि अगर यूरोपियन क्रिमिनल भी है तो जजेस तो हमारे पास हैं इंडियंस भी, तो इनको भी प्रिजाइड करने की अनुमति दे दी जाए। जब ये चीज़, हालांकि इन्होंने जुडिशियल प्रोसेस को थोड़ा इफेक्टिव करने के लिए ये चेंज इंट्रोड्यूस किया था, ये रिफॉर्म सजेस्ट किया था, लेकिन जब इस बिल के बारे में वाइट पॉपुलेशन को पता लगा तो उन्होंने यूरोप में और भारत में दोनों जगह प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया, राइट। उन्होंने कहा that we are superior, right, and हमारे केसेस पे जो है वाइट्स के केसेस पर एक ब्राउन जज नहीं बैठ सकता, सीधी सी बात, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे इंडियन लीडर्स ने देखा कि किस तरीके से इन्होंने बड़े ही पीसफुल प्रोटेस्ट किए, प्रेयर्स, पिटीशन और प्रोटेस्ट करके इन्होंने अपनी सरकार पर both in England as well as in India, England की सरकार क्या है, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, ठीक है, वायसराय के ऊपर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हुआ करता था जो ब्रिटिश कैबिनेट का मेंबर था, और भारत में वायसराय है, तो इनके ऊपर प्रेशर डाला जिसकी वजह से लॉर्ड रिपन जो उस समय के गवर्नर जनरल स्लैश वायसराय थे भारत के, उनको इस बिल में कुछ मॉडिफिकेशंस करनी पड़ी। मॉडिफिकेशन ये हुई कि अगर किसी इंडियन जज ने किसी यूरोपियन के मुकदमे को प्रिजाइड करना है, वहां की जजमेंट देनी है, तो उस केस में जो ज्यूरी होगी, ये नोट कर लो, बहुत से लोगों को यहां पर कंफ्यूजन हो जाती है कि इल्बर्ट बिल बिल्कुल खारिज कर दिया गया, नो इंडियन जज would be able to sit over European criminal prosecution. नहीं, ऐसा नहीं था। इंडियन जज अगर बैठा है, यूरोपियन ट्रायल अगर कुछ चल रहा है, ठीक है, तो यार हाँ 1883 यार, लेट मी, ठीक है, थैंक्स राजीव इसको ठीक करवाने के लिए। आई थिंक बाय मिस्टेक 1843 यहाँ पर लिख गया, इट्स 1883, ठीक है, just this is just before Congress, ठीक है, अदरवाइज तो 1843 वुड हैव बीन बहुत पहले की बात, ठीक है। Let me rectify this, this is 1883, आपकी पीपीटीज में इसको करेक्ट कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो इंडियन जजेस थे उनको अलाउ कर दिया गया था, लेकिन ज्यूरी वो 50% यूरोपियन या वाइट पॉपुलेशन होगी, uh, मतलब वाइट पचास परसेंट मेंबर्स जो हैं ज्यूरी के वो वाइट होंगे, ठीक है। This was the case, this was the case, right. तो ये थी इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी। अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। अब तक किसी को कोई गिला शिकवा, कोई कंफ्यूजन, क्वेश्चन हमने अब देखना है कि सबसे पहले कौन आंसर करता है, लेकिन उससे पहले अभी तक किसी को कोई डाउट अगर हो तो वो पूछ सकते हैं क्लास में, ठीक है। Rajiv, very grateful to you यार, ये बहुत बड़ा ब्लंडर हो जाता, ठीक है। लॉर्ड रिपन, हाँ 1883 में Lord Ripon, he was the governor general, उनके टाइम की कंट्रोवर्सी है ये, ठीक है। कोई गिला शिकवा?
राइट। तो चलो क्वेश्चंस करते हैं, let us try to solve some questions. Ilbert Bill controversy was related to, ये ऑप्शंस आपके सामने हैं, 2013 में ये सवाल पूछा गया था, ठीक है। अब यार एक मैं चीज़ बता दूं यार, 2013 ऑनवर्ड्स आप अगर पेपर देखोगे ना, 2018-19 तक प्रीलिम्स रिलेटिवली इजी हुआ करता था, क्वेश्चंस काफ़ी सीधे सीधे आया करते थे। 18 ऑनवर्ड्स, 18 ऑनवर्ड्स पेपर को बहुत डिफिकल्ट बना दिया गया है, ठीक है। तो थोड़ा सा हम क्वेश्चंस को देखेंगे टू अंडरस्टैंड कि टॉपिक्स कौन-कौन से कवर करने होते हैं, अप्रोच क्या रखनी होती है, बट साथ ही साथ जो पिछले 5 सालों में जो रिसेंट पैटर्न चल रहा है उसको भी दिमाग में रखना है। ये कह रहा है imposition of certain restrictions to carry arms by Indians, no. Imposition of restriction on newspaper magazines, no. ये आर्म्स एक्ट था, ये वर्नैकुलर प्रेस एक्ट था। Removal of disqualification imposed on Indian magistrates with regard to trial of Europeans and removal of duty on imported cotton cloth. C is the correct answer. ठीक है, अब देखो यार यहाँ पर हमने पढ़ लिया है इसलिए हमें याद है, बट जनरली मैंने बहुत बार देखा है लाइक कि मैं भी जब तैयारी करता था, बहुत से मेरे फ्रेंड्स टेस्ट सीरीज में इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाते थे, क्योंकि तब तक हमने इतना कुछ पढ़ लिया होता है कि इल्बर्ट बिल एकदम से सामने आता है ना तो याद ही नहीं आता यार ये किससे रिलेट कर रहा था, ठीक है। लेकिन उम्मीद करता हूँ कि जिस तरीके से हमने इसकी डिस्कशन की है तो आप अब एग्जाम में नहीं भूलेंगे। 2003 का एक सवाल करते हैं, ठीक है। Let us try to solve a question of 2003। यहाँ पर पूछा जा रहा है with reference to colonial rule in India which what was sought by Ilbert Bill in 1883। Again you can see a similar question being repeated. तो ये क्या बता रहा है कि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। UPSC is mother of all exam, तो इसके साथ साथ आप लोग जो CSIR और ACIO exam की भी तैयारी अगर कर रहे हैं, फ्रीडम स्ट्रगल उसका भी एक एसेंशियल इंटीग्रल पार्ट है सिलेबस का। इल्बर्ट बिल वहां पर भी पूछा जा सकता है, ठीक है, इल्बर्ट बिल वहां पर भी पूछा जा सकता है। तो ए कह रहा है to bring Indians and Europeans at par as far as criminal jurisdiction of courts was concerned, to impose severe restriction on freedom of native press, right, to encourage native Indian, Indians to appear for civil service examination by conducting them in India, to allow native Indians to possess arms by amending Arms Act. सारा कुछ बकवास है, A is the correct answer, ठीक है। Biswajit, I think typo error हो गई है आपसे, एक बार जरा कमेंट को फिर से बता दो सो दैट आई अंडरस्टैंड आप क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है। A is the correct answer, ठीक है। चलो अगला एक और क्वेश्चन करते हैं। Which of the following statements are true in context of growth of Indian nationalism? Now यहां पर यार दोस्तों ये समझो कि प्रीलिम्स में सब्जेक्टिव फॉर्मेट में ऑब्जेक्टिव चीजें पूछी जा रही हैं, नहीं, ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में सब्जेक्टिव चीजें पूछी जा रही हैं। अब ये जो क्वेश्चन है ना, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भले ही है, लेकिन ये इंटरप्रिटेशन के साथ डील करता है कि आप किस तरीके से दी गई इंफॉर्मेशन को इंटरप्रेट करते हैं, ठीक है। तो इंडियन नेशनलिज्म के कॉन्टेक्स्ट में ऑप्शन ए यहाँ पे कह रही है कि Indian nationalism was a reaction to colonial policy. B कह रहे हैं Indian nationalism was strengthened by colonial policy. C कह रहे हैं Indian nationalism was always present among Indians but exposure to modern thoughts helped in materialising it. क्या आंसर होगा? This is question number I don't know number क्या है, let's call it question number three. तो थ्री लिख के इसका आंसर बताइए, थ्री लिख के इसका आंसर बताइए सब जने। Indian nationalism was reaction to colonial policy, ये मैंने आपको बता रखा है। ये जो social religious reform movements, right, ये भी जो हुई थी, इनमें भी क्या था, इनमें एक नेशनलिज्म की अंडरटोन्स थी। राजा राम मोहन रॉय को कवर करते हुए हमने देखा भी, ठीक है, और उसमें हमने देखा कि जैसे ये जो कॉलोनियल पॉलिसीज थी ये डिस्क्रिमिनेटरी भी थी, तो उनके अगेंस्ट उन एक काउंटर करने के लिए भी नेशनलिज्म जागा कि हम भारतीय डिसाइड करेंगे कि what is best for us, right. Indian nationalism was strengthened by colonial policies. Yes, colonial policies की हालांकि इंटेंशन नहीं थी, लेकिन लेटेंट फंक्शन, लेटेंट आउटकम जो थी उसकी वो क्या निकली कि भारतीय अवेयर हो गए western thought, rise of Indian middle class. ये मिडिल क्लास ही होती है जो सबसे ज्यादा एस्पिरेशनल भी होती है, और इसी एस्पिरेशन के चलते दे डिसाइडेड कि we have to get certain rights, certain liberations, right. तो ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है। सी कह रहे, ठीक है, ये दोनों ही ट्रू हैं, तो वैसे डी आंसर बन गया, but let us see C क्या कह रहा है। सी कह रहे हैं Indian nationalism was always present among Indians but exposure to modern thought helped in materialising it. यहां पर किसी को कोई गिला शिकवा? इंडियन नेशनलिज्म हमेशा से मौजूद नहीं था, ये सच्चाई है, राइट। हम लोग बंटे हुए थे और इसी चीज का फायदा अंग्रेजों ने उठाया, हमें और बांट कर राज रजवाड़ों को आपस में लड़वाया, और उसी के चलते ये जो सब्सिडरी अलायंस जैसे इंस्ट्रूमेंट्स का इस्तेमाल एक दूसरे के प्रति जो इनसिक्योरिटीज थी, ठीक है, kingdom number one kingdom number two से जो डर रहा है, उसकी वजह से ही वो भारत के ऊपर अच्छी ग्रिप, स्ट्रॉन्ग ग्रिप बना पाए, और वही चीज़ है जो अंग्रेज़ों को अपनी होल्ड ऑन इंडिया उसको स्ट्रॉन्ग करने में हेल्प करती है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी बन जाता है। अब आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं ये बता दूं कि देखो यार, जब प्रीलिम्स के लिए हम चीज़ें बहुत कुछ पढ़ लेते हैं, लेकिन वही जैसे एल्बर्ट बिल की एग्जांपल दी है कि क्वेश्चन रिपीटेडली आ जाते हैं, बट ये टॉपिक कई बार हम मिस आउट कर जाते हैं ड्यूरिंग आवर रिविजन। तो 2024 के प्रीलिम्स के लिए if you want a consolidated revision, right, so उस केस में studyiq का सक्सेस इन प्रीलिम्स प्रोग्राम आपकी काफ़ी मदद कर सकता है। इसमें लाइव क्लासेस के साथ साथ रिकॉर्डिंग्स भी उसकी मिलती रहेंगी, अलॉन्ग विद that class में लेक्चर पीडीएफ, क्रक्स डॉक्यूमेंट और e books on your portal they will be made available, जिससे बहुत सारे कंटेंट को आप क्विकली रिवाइज कर सकते हैं। एमसीक्यूज की डेली बेसिस पे प्रैक्टिस होगी कि देखो यार, ये मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ ताकि ये अप्रोच जो सेल्फ स्टडी भी कर रहे हैं ना वो भी समझ सकें। देखो इस समय पर बहुत से कैंडिडेट्स का ये मैसेज आ रहा है that they are getting distracted from their studies. Is it true? ये सच है, तभी मैसेजेस आ रहे हैं। बहुत से लोगों की प्रॉब्लम है कि डिस्ट्रैक्ट, फोकस नहीं कर पा रहे। फोकस ना करने के कुछ कारण है। कारण नंबर वन, दिसंबर आ गया, सर्दियां हैं, आलस आता है, ये ट्रू है, ठीक है। क्लाइमेट का भी इंपैक्ट पड़ता है आपकी तैयारी में, ठीक है। दिसंबर जनवरी सबसे आलसी महीने होते हैं, यहाँ पर आपकी परफॉर्मेंस डिप करेगी। दूसरी चीज है कि आपके पास फिक्स्ड टारगेट्स नहीं है, you do not have fixed targets. Fixed target से क्या होता है कि जब आपको सुबह उठने से पहले, यानी कि रात को सोते टाइम पता है कि अगले दिन मैंने ये सारी चीजें करनी है, तो एक तो टाइमली उठोगे, क्योंकि ब्रेन को पता है कि काम बहुत सारा है। अगर पता ही नहीं होगा वो सोता रहेगा आराम से, दिन में भी आलस चढ़ेगा, राइट। तो अगर टारगेट्स हैं तो आप एक्टिव रहते हैं, इनको फिर फुलफिल करने की, इनको कंप्लीट करने की, अचीव करने की आपकी कोशिश रहती है, ठीक है। तो टारगेट्स ना होना ये भी एक प्रॉब्लम है। उसके बाद आपको ये पता ही नहीं है कि जो मैं पढ़ भी रहा हूँ उसको, उसकी यूटिलिटी क्या है, ठीक है, वो भी प्रॉब्लम रहती है, राइट। सो टारगेट्स को फुलफिल करने के लिए what you have to do कि सिलेबस को माइक्रो टॉपिक्स में डिवाइड करो और हर माइक्रो टॉपिक को कंप्लीट करने के बाद एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करो। जब ये करोगे अपने आप फोकस बना रहेगा। And this is the approach that we are following in SIP, ठीक है। सक्सेस इन प्रीलिम्स में यही अप्रोच फॉलो हो रही है। 18 दिसंबर से इसके न्यू बैचेस लॉन्च हो रहे हैं, यानी कि स्टार्ट हो रहे हैं, तो CSLIVE code use करके you can enrol in this with the maximum possible discount. अब यार आगे बढ़ते हैं। अब देखो यार पॉलिटिकल अवेकनिंग हो रही है। पॉलिटिकल अवेकनिंग जब होगी तो कुछ पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस बनेगी। Can someone tell me in the comment section what is the purpose of a political organisation? Feeling of nationalism arose much later in India and it became colony much earlier. B point didn't get it. Okay, Vibha का ये डाउट आ रहा है, B point, okay B option उनको समझ नहीं आ रही। Feeling of nationalism arose much later, it became colony much earlier. हाँ ट्रू है, फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म लेटर आई थी, कॉलोनी पहले बन गई थी, तभी तो कॉलोनियल पॉलिसीज की वजह से धीरे धीरे नेशनलिज्म आया ना। It was strengthened by colonial policies, ठीक है, स्ट्रेंथन्ड बाय कॉलोनियल पॉलिसीज। जो यूनिटी, पॉलिटिकल यूनिटी की जो बात की, ठीक है, आपस में एक रीजन के दूसरे रीजन जो लोग डिस्कशन कर रहे हैं, western education, western thought, development of press, literature, ये सारी चीजें दे स्ट्रेंथन्ड नेशनलिज्म ना, contributed to the cause of nationalism, ठीक है, तो इसलिए बी करेक्ट है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों ये ना टेबल आपको आपके पीडीएफ में मिल जाएगा। ये कांग्रेस के बर्थ से पहले कुछ पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, ठीक है। अब राजीव ने कहा है कि purpose of political organisation unity, I think unity उन्होंने पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से बताया। देखो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का पर्पस होता है कि एक तरीके से ना ये लोग प्रेशर ग्रुप की तरह एक्ट कर रहे हैं।
हर पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का कोई ना कोई आइडियोलॉजी या कुछ ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, उन ऑब्जेक्टिव्स के परसूट में वो जुड़ते हैं and they use certain constitutional, extra constitutional और some other means to push for their cause. ठीक है, तो कांग्रेस से पहले ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। फॉर एग्जाम्पल बंग भाषा प्रकाशिक सभा 1836 में ये स्थापित की गई थी। राजा राम मोहन के कुछ एसोसिएट्स ने मिलकर इसको स्थापित किया था और इसमें क्या था इनका objective, to discuss the government policy and seek redressal through petition and memorandum. और यहाँ पर आप जानते हैं कि राजा राम मोहन रॉय को भी जब हमने कवर किया था तो क्या है, नेशनलिस्ट अंडरटोन्स उनके भी रिफॉर्म्स में थी। उनका मानना था कि हम जब सोशल मैल प्रैक्टिसेस जो कि हमें डिवाइड करते हैं, बांटते हैं, अगर उसको एड्रेस करेंगे तो हम पॉलिटिकली भी ज़्यादा एक्टिव, ज़्यादा अपने हक की लड़ाई लड़ सकते हैं। ठीक है, ज़मींदारी एसोसिएशन, इसको लैंड होल्डर्स सोसाइटी भी कहा जाता था। 1838 में ये बनी। द्वारकानाथ टैगोर, राधाकांत देव और उनके कुछ अन्य साथियों ने इसको स्थापित किया था। अब जैसा इसका नाम है, इसके ऑब्जेक्टिव्स भी वैसे थे। बहुत ही छोटा नैरो ऑब्जेक्टिव था। आ, हम जानते हैं कि ब्रिटिश की जो रेवेन्यू पॉलिसीज थी, जैसे ज़मींदारी एक्ट, राइट, या परमानेंट सेटलमेंट एक्ट, उसमें प्रेशर ज़मींदारों के ऊपर भी था, राइट। तो ज़मींदारों के इंटरेस्ट को प्रमोट करने के लिए ज़मींदारी एसोसिएशन बनी थी। ठीक है, तो ये जो बंगाल, बिहार, उड़ीसा, हमने ये भी देखा था कि ज़्यादातर लैंडलॉर्ड्स जो थे वो ईस्टर्न इंडिया में मौजूद थे, तो उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए लैंड होल्डर सोसाइटी या ज़मींदारी एसोसिएशन, इसको हम देख सकते हैं ये अस्तित्व में आई थी। ठीक है, इन्होंने कई सारी कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड्स को यूज़ करके एक तरीके से ब्रिटिश पर प्रेशर भी बनाते थे। हालांकि मासेस की सफरिंग को एलिविएट करने के लिए इनका इतना खास ऑब्जेक्टिव नहीं था, बट फिर भी it was a start, it was a beginning, जिसमें इंडियंस ने ये सीख लिया था कि how to unite themselves to push for a cause, right. इसके बाद बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी 1839 में ये लंदन में बनी थी। ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी 1839 में लंदन में बनी थी बाय विलियम एडम। ठीक है, विलियम एडम ने ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी बनाई और इनका ऑब्जेक्टिव था to let the people of England know the dire conditions of India. ठीक है, अब आप कहोगे कि ये गोरे भाई साहब, इनको क्या पड़ी है, इंडियंस के साथ इतने इतने सगे क्यों हो रहे हैं हमारे? तो एक्चुअली मैंने आपको बताया था कि ईस्ट इंडिया कंपनी के जैसे राइवल्स थे और वो ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ काफ़ी प्रोपागेंडा करते थे ताकि वो मोनोपोली टूट सके। तो उसी तरह से जब ईस्ट इंडिया कंपनी हट गई थी भारत से, तो लंदन में इलेक्शंस होते थे। इलेक्शंस में क्या थे, पार्टीज आएंगी, political parties of England to fight the elections. अब वहाँ पर क्या था कि लोगों को अपनी तरफ करने के लिए वो ये भी दिखाते थे कि इंडिया में हमारी गवर्नेंस कैसी है। तो विलियम एडम एक तरीके से जनरली जो कंजर्वेटिव गवर्नमेंट थी, ठीक है, उनको एक्सपोज, उनके रियल कैरेक्टर को एक्सपोज करने के लिए इन्होंने यहाँ पर ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी बनाई। तो उससे हमें भी फ़ायदा मिल रहा था दैट ठीक है, इंग्लैंड के लोग भी जागरूक रहें और उससे वो उस सरकार को चुने जो भारत को लेकर थोड़ी संवेदनशील है। ठीक है, एंड विलियम एडम जो हैं टू सम एक्सटेंट भारत के इंटरेस्ट के साथ, भारत की वेलफेयर के साथ थोड़ा सा इत्तेफाक भी रखते थे। इसके बाद बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी, ठीक है, ये 1843 में बनी थी by a group of many leaders, और इनका काम था कि लोगों के हित की जनरली बात करें, इंफॉर्मेशन को डिसेमिनेट करें और जो लोगों की एक्चुअल कंडीशन है कॉलोनियल रूल में उसको एक्सपोज करें, उसके कैरेक्टर को एक्सपोज करें। फिर एक एसोसिएशन बनी ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन। इसमें क्या हुआ कि जमींदारी एसोसिएशन, राइट, जो राधाकांत देव ने बनाई थी, and Bengal British India society, इन दोनों को मर्ज करके ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन बन गई, ठीक है। तो इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट बेसिकली डिमांड्स भी अपनी रखी थी, राइट, आप देख सकते हैं, जैसे कि सेपरेट लेजिस्लेचर होना चाहिए जिसमें पॉपुलर कैरेक्टर हो। पॉपुलर कैरेक्टर मतलब एक ऐसा लेजिस्लेचर रखो जहां पर लोग चुनकर अपने रिप्रेजेंटेटिव्स भेजें, ठीक है। Secondly, separation of executive from judicial function. अगर एक ही जगह पर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पावर होगी तो वो करप्ट करेगी इंसान को, तो ये सेपरेशन रखो। सैलरीज रिड्यूस करो, आपके ऑफिसर्स काम कुछ करते नहीं, सैलरी इतनी ज्यादा रखी है उसको रिड्यूस करो। सॉल्ट ड्यूटी, आबकारी and stamp duties. What is the meaning of आबकारी? लिक्कर के ऊपर लगने वाले टैक्स को जनरली आबकारी टैक्स कह दिया जाता है, ठीक है। तो इसकी रिडक्शन या अबॉलिशन, ठीक है, ये सारी चीजें ये डिमांड कर रहे थे, राइट। चार्टर एक्ट ऑफ 1853 में इनमें से कुछ डिमांड्स एक्सेप्ट कर ली गई थी, right, and this was an example that कैसे इंडियंस यूनाइट होकर आम जनता के भी इश्यूज को रिड्रेस uh, करने में थोड़े सक्सेसफुल हो रहे थे, ठीक है। इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट एसोसिएशन बनी थी, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन। ये 1866 में अगेन लंदन में बनी थी। दादा भाई नारोजी, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयबजी एंड मनमोहन घोष, इन्होंने ये स्थापित की। और इसमें अगेन ऑब्जेक्टिव यही था कि लंदन की जनता को जागरूक किया जा सके कि आपकी सरकार, क्योंकि आप जानते हैं सेक्रेटरी ऑफ स्टेट वाइसरॉय के ऊपर बैठता था और वो था ब्रिटिश कैबिनेट का मेंबर, ठीक है। तो जो सरकार बनेगी उसमें जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अपॉइंट किया जाएगा वो संवेदनशील है कि नहीं है, वो डिसाइड करता था कि भारत में कंडीशंस कैसी होंगी। इवन ब्रिटिश गवर्नमेंट ही वाइसरॉय अपॉइंट करती थी, ठीक है। तो अच्छे वाइसरॉय अगर आएंगे तो थोड़ा संवेदनशील होते थे, राइट। तो इसका भी वही पर्पस था, लंदन की जनता को इन्फ्लुएंस करना। पूना सार्वजनिक सभा, ये एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन बनी बिफोर कांग्रेस, 1870 में इसकी स्थापना हुई। महादेव गोविंद रानाडे, गणेश वसुदेव जोशी, जिनको जीवी जोशी भी कह दिया जाता है, एंड एस एच चिपलांकर, ठीक है, इन्होंने इसकी फाउंडेशन रखी। इनका काम था कि ये लोगों में और सरकार के बीच में एक ब्रिज का काम करेंगे। इनका कहना था कि लोगों के साथ कांटेक्ट होने से हमें उनके मुद्दों के बारे में पता है, और ये कहीं ना कहीं ब्रिटिश सेंस ऑफ जस्टिस में विश्वास रखते थे। इनको लगता था कि शायद अंग्रेज अच्छा काम करना चाहते हैं, पर बेचारों को शायद पता नहीं है कि उनकी पॉलिसीज की वजह से लोग तड़प तड़प के भूख से मर जाते हैं। तो हम ब्रिज बनेंगे, हम लोगों की प्रॉब्लम्स को सरकार तक पहुंचाएंगे through prayer, petition and protest, right. तो बहुत से लीडर्स जो हमारे नेशनल स्ट्रगल में भी स्टार्टिंग के कई सारे लीडर्स, जैसे कि इवन बाल गंगाधर तिलक, वो भी पूना सार्वजनिक सभा के मेंबर्स थे, ठीक है। 1875 में एक बड़ी ही क्रूशियल डेवलपमेंट इस पूना सार्वजनिक सभा के अंडर हुई, जहां पर इन्होंने एक पिटीशन सबमिट की, इंडिया में नहीं लंदन में। लंदन में पार्लियामेंट, जैसे आज की इंडिया की पार्लियामेंट में लोकसभा है लोअर हाउस एंड राज्यसभा है अपर हाउस, ठीक है। तो वहां पर लंदन में जो लोअर हाउस था उसको हाउस ऑफ कॉमन्स भी कहा जाता था। तो वहां पर इक्कीस हजार, लगभग इक्कीस हजार लोगों के हस्ताक्षर लेके उन्होंने एक रिप्रेजेंटेशन भेजी, ठीक है, और वहां पर गुड गवर्नेंस की डिमांड बेसिकली कर रहे थे। इंडिया में जो रिएक्शनरी गवर्नर जनरल्स भेजे थे उनसे निजात पाने के लिए, ठीक है, जो एक पिटीशन साइन यहाँ पर इन्होंने की थी, ठीक है, और डायरेक्ट रिप्रेजेंटेशन मांग रहे थे, ठीक है, direct representation of India in the parliament, कि इंडिया के लोग अपने चुने हुए लोगों को भेजें। House of Lords, House of Commons, yes, upper house House of Lord, lower house House of Commons, ठीक है। So the petition demanding direct representation, ये समझ आ गया? इस पिटीशन में क्या था, डायरेक्ट रिप्रेजेंटेशन मांग रहे मा, की मांग की गई थी of India in the parliament, ठीक है। इसका लॉजिक समझ रहे हो? लॉजिक ये है कि अगर अंग्रेजी सरकार वॉइसरॉय अपॉइंट करके भारत के भविष्य का फैसला कर रही है या भारत की गवर्नेंस का फैसला कर रही है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वहां पे क्योंकि पार्लियामेंट सरकार को कंट्रोल करती है तो इंडियंस की रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए वहां पे, ठीक है। तो यही डिमांड की जा रही थी इस पिटीशन के अंदर, ठीक है। इसके बाद इंडियन लीग 1875 में बनी बाय शिशिर कुमार घोष, राइट। शिशिर कुमार घोष एक जाने माने जन एडिटर भी थे of a newspaper called Amrit Bazar Patrika, ये बंगाली न्यूज़पेपर था, ठीक है। इन्होंने भी अपने विचारों को इस पत्रिका पत्रिका के थ्रू प्रोपोगेट किया और नेशनलिज्म को और पॉलिटिकल एजुकेशन के कॉज को पुश किया, ठीक है, फर्दर आगे बढ़ावा दिया। Most important association before Congress, this is called Indian Association. 1876 में आनंद मोहन बोस और सुरेंद्रनाथ बैनर्जी इन्होंने स्थापित की। सुरेंद्रनाथ बैनर्जी आपको पता है आईसीएस ऑफिसर भी थे और विदाउट एनी सब्सटैंशियल रीजन इनको आईसीएस से निकाल दिया गया था, जिसकी वजह से अंग्रेजों के प्रति इनके मन में एक आक्रोश था और इनका कहना था कि ये अंग्रेज जब तक हैं तो हमें ना ग्रो होने देंगे, ठीक है, डिस्क्रिमिनेशन अलग से करेंगे, so we have to unite और तभी अपने अधिकारों की हम बात कर पाएंगे, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने इंडियन एसोसिएशन बनाई और इसको एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन बनाने के लिए बहुत सारे एक्शंस और मेजर्स भी लिए। फॉर एग्जाम्पल कहा जाता है कि इंडियन एसोसिएशन की जो मेंबरशिप फीस थी वो पाँच रुपये रखी गई थी उस समय के हिसाब से। और लॉर्ड कर्जन का एक एनालिसिस कहता है कि उस समय उनका मानना था, I don't know how much it is true, सोचने में बहुत ही विचित्र लगता है, लेकिन उनका कहना था कि average average per capita income जो इंडिया में थी वो तीस रुपये थी, ठीक है, एवरेज पर कैपिटा इनकम, एक आम व्यक्ति की पर कैपिटा इनकम अंग्रेजों के शासन के दौरान, इस समय के दौरान एटीन सेवेंटीज़ के पास तीस रुपये हुए कर, हुआ करती थी। ठीक है, तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने पाँच रुपये रखी, जो कि कहा जाता था कि कम है, बट मेरे हिसाब से अभी भी ये ज़्यादा ही थी। बहुत बड़ी जनता जो है वो नहीं ज्वाइन कर पाएगी। It will be only in 1920 session of Congress, जब कांग्रेस की मेंबरशिप फीस चार आने रख दी गई, जिसकी वजह से बहुत सारी मेंबरशिप भी आई और तिलक स्वराज फंड भी ओवरफ्लो हो गया था। आगे उसके बारे में बात हम करेंगे। ठीक है, तो इन्होंने इसका फाउंडेशन यानी कि नींव नींव रखी, ये इस्टेब्लिश हुई, राइट। पॉलिटिकल क्वेश्चंस के इर्द गिर्द इन्होंने पब्लिक ओपिनियन को बढ़ावा दिया, लोग आपस में डिस्कस करें और उनके दिमाग में उस एक ओपिनियन डेवलप करने की एक आइडियोलॉजी बेसिकली डेवलप होना स्टार्ट हो जाए। काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ के आ, को इन्होंने बेसिकली ऑर्गेनाइज भी किया, जैसे कि जो एज लिमिट है, आईसीएस की एज लिमिट की रिडक्शन जो की गई थी उसके खिलाफ इन्होंने मोर्चा निकाला और प्रेशर करने की कोशिश की, this is not right, right. इसी के साथ साथ इंग्लैंड और इंडिया में साइमल्टेनियसली सिविल सर्विसेज का एग्जाम रखने की भी इन्होंने बात रखी थी और ये भी कहा था कि हायर एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट में अंग्रेज इंडियंस को अपॉइंट नहीं करते थे। ठीक है, हायर एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट में सिर्फ वाइट लोग होते थे, तो उन्होंने कहा कि इंडियनाइजेशन होनी चाहिए। ठीक है, इसी के साथ आर्म्स एक्ट, वर्नैकुलर एक्ट दोनों के खिलाफ इन्होंने मोर्चा निकाला और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस में इन्होंने कंडक्ट करवाई। पहली कॉन्फ्रेंस कैलकाटा में हुई इन दिसंबर 28 टू 30 इन 1883 और 1885 में इन्होंने सेकंड कॉन्फ्रेंस की प्लानिंग कर ली थी। ठीक है, और उन्होंने कंडक्ट भी की और ऑब्जेक्टिव ये था कि हमें एक ऑल इंडिया बॉडी बनानी चाहिए। सुरेंद्रनाथ बनर्जी बिकॉज आईसीएस से, तो इनको समझ आ गई थी कि जब तक सब लोग यूनाइट नहीं होंगे, जब तक हमारे पास एक ऑल इंडिया बॉडी नहीं होगी, तब तक अपने अधिकारों की बात अंग्रेजों के सामने रखना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है। So for that reason we need an all India conference, जिसमें कि क्या था, जितनी रीजनल पॉलिटिकल एसोसिएशंस हैं वो पार्टिसिपेट करेंगी, सबके मुद्दे ग्रीवेंसेस को यूनाइट करके अंग्रेजों के सामने रखा जाएगा, राइट। यही रीजन है जिसकी वजह से कांग्रेस के पहले सेशन में सुरेंद्रनाथ बोस, सुरेंद्रनाथ बनर्जी एंड आनंद मोहन बोस ये पार्टिसिपेट नहीं कर पाए थे क्योंकि they were busy in second all India conference. ठीक है, Madras Mahajan Sabha and Bombay Presidency Association, this is another example, right. V Raghavachari, Subramania Iyer, P Anand Charlu, इन्होंने मद्रास महाजन सभा बनाई, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स की रिफॉर्म की डिमांड इन्होंने रखी थी एंड बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन में Firoz Shah Mehta, K T Telang and Badruddin Tyabji, they were active. ठीक है, तो ये भी पॉलिटिकल थिंकिंग को बढ़ावा देते थे, राइट। अब कांग्रेस से पहले these were the associations, right. और यहां से आप देख सकते हैं कि भारत में पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस के जन्म और उसका जो एक तरीके से बढ़ावा हो रहा है वो हम यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं। जो इसके पीछे फैक्टर्स हैं, ज़्यादातर फैक्टर्स अंग्रेज़ों ने खुद प्रोड्यूस करके दिए, लेकिन इंटेंशन उनकी अलग थी। ये हमारे इंडियन लीडर्स थे जिन्होंने अंग्रेज़ों की ही स्थापित की हुई चीज़ों को इंडिया की फेवर में टर्न कर दिया, जिससे कि आगे हमारा फ्रीडम स्ट्रगल अब लीड किया जाएगा। अगले सेशन में हम देखेंगे कि किस तरीके से कांग्रेस का जन्म होता है और कांग्रेस के जन्म को लेकर कुछ कंट्रोवर्सीज भी हैं, उसके बारे में बात की जाएगी along with some most important Congress sessions. So SAHAS series के साथ बने रहिएगा और अपने फ्रेंड्स फैमिली मेंबर्स में जितना इसको फैला सकते हैं आप उतना फैलाइए, ताकि टीम studyiq को भी पूरी इंकरेजमेंट रहे to continue this particular series. आज के लिए इतना ही। एंड यस, जाने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि आप में से जो लोग अपनी फाउंडेशन स्टार्ट करना चाहते हैं UPSC को लेकर, ठीक है, तो उसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि स्टेज के हिसाब से आप अपने एग्जाम की अप्रोच को अकॉर्डिंगली मैनूवर करें, ठीक है। As per the demand of the stage आप अपने एग्जाम की अप्रोच को मैनूवर करें कि मान लीजिए अभी आपने स्टार्ट किया है, सो स्टेज पे इट्स इंपॉर्टेंट कि प्री मेंस की इंटीग्रेटेड तैयारी हो। अगर आप प्री देने जा रहे हैं 2024 का, तो इस वक्त आपके लिए ज़रूरी है कि आप क्रैश कोर्स पे फोकस करें, ठीक है। अगर आप 2025 में तैयार करना चाह रहे हैं तो वहाँ पर सिचुएशन अलग हो जाती है, मेन से पहले अलग सिचुएशन है, ठीक है। तो अगर आप एक ऑल इंक्लूसिव बैच देख रहे हैं जिसमें 2024 के प्रीलिम्स की भी तैयारी होगी एंड खुदा ना खास्ता अगर 2024 के प्रीलिम्स में कोई दिक्कत आती है एंड यू वांट कि 2025 में तो मैं पूरा एग्जाम फोड़ना चाहता हूँ, अच्छे से <laughs> क्लियर करना चाहता हूँ, तो उसमें मुझे फाउंडेशन और मेंटरशिप की भी ज़रूरत है, मेंस के क्रैश कोर्स की भी ज़रूरत है, आंसर राइटिंग की भी ज़रूरत है, टेस्ट की भी ज़रूरत है। तो उस केस में आपके लिए जो बेस्ट कोर्स है that is P2I. studyiq की वेबसाइट या ऐप पर जाकर जब आप लाइव क्लासेस खोलोगे, लाइव कोर्सेज खोलोगे, तो यहाँ पे P2I GS batch 5 को आप देख सकते हैं, जिसमें last day to admit today है, ठीक है। ये 12 दिसंबर इसमें एडमिशन लेने का लास्ट डे है, राइट। तो यहाँ पर आप बेसिकली इसमें एनरोल कर सकते हो। बाय नाउ पर क्लिक करके आप प्रोमो कोड लगा सकते हैं, that promo code is C S live, C S L I V E, right. जब आप C S L I V E इसको अप्लाई करेंगे तो 37,000 का ये कोर्स 25,000 में मिल जाएगा। सो मैक्सिमम डिस्काउंट लेने के लिए you can apply this particular code and I will see you soon in the classes. Time bound तरीके से पूरा सिलेबस इसमें कंप्लीट होता है। SAHAS सीरीज काफ़ी फायदा आपका कर सकती है, बट यहाँ पर वही प्रॉब्लम है, थोड़ी सी दैट टाइम की थोड़ी दिक्कत हो सकती है। यहाँ पर a well very highly discipline तरीके से हम पूरा कवर करते हैं। So with that said, I wish you all the best. It was nice having this session today. See you soon in the next session. Thank you so much.